So hello guys welcome to my channel Hacker Gamer. आज मैं आपके लिए gta San Andreas के एक नया मॉड लाया हूँ, टू प्लेयर मॉड। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, आप GTA San Andreas two player खेल सकते हैं, वो भी एक कीबोर्ड, एक कीबोर्ड या दो कीबोर्ड पे आप खेल सकते हैं, या फिर एक कंट्रोलर से पे भी खेल सकते हैं आप। तो गाइज मैं आपको अब दिखाने जा रहा हूँ टू प्लेयर की location. Two player mod install करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल steps है, कॉपी पेस्ट ही करना है। सो गाइज अब मैं दिखाता हूँ टू प्लेयर का लोकेशन। सो गाइज चलते हैं। इसके लिए कुछ आपको प्रिकॉशंस भी लेने हैं, तो मैं वो आपको बाद में सब बताऊंगा। पहले आपको टू प्लेयर की लोकेशन दिखा देता हूँ। सो गाइज सेकंड प्लेयर की लोकेशन पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे हमको सेकंड प्लेयर मिला। सो गाइज हम आ चुके हैं सेकंड प्लेयर के पास, तो आपको दिखाता हूँ ये है आइकॉन। इस, इस आइकॉन पर जाने के बाद आपको एक नम पैड पे स्टार बटन होगा, उस बटन को दबाना है और कौन सा भी एक कंट्रोल सेकंड प्लेयर के लिए आपने रखा होगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा कैसे रखना है, तो उस कौन से भी बटन को दबाना है। सो गाइस बटन दबाने के बाद हमारा सेकंड प्लेयर एक्टिव हो चुका है। तो गाइस अब सेकंड प्लेयर को आप कौन से भी कैरेक्टर ले सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी ये, ये कैरेक्टर लिया है। सो गाइस देखिए मैं दोनों प्लेयर्स को हिला सकता हूँ। सो गाइस आप भी ऐसा कर सकते हो और वो भी एक कीबोर्ड पे ही खेल सकते हैं या फिर दो कीबोर्ड पे खेल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी। सो गाइस अब, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस मॉड को इंस्टॉल कैसे करना है। सो गाइस चलते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है मैं बता दे रहा हूँ। आपको इस गेम की स्क्रिप्ट चेंज करनी है। स्क्रिप्ट चेंज करने के लिए कुछ नहीं। सो गाइस पहले तो आपको उस, उसका बैकअप बनाना है, जैसे कि मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, उस मॉड को इंस्टॉल करना है, gta sa two player mod ये नाम का, इसको आपको इंस्टॉल करना है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। तो वो इंस्टॉल करने से पहले आपको डाटा में जाना है, gta San Andreas के स्क्रिप्ट में जाना है। वहाँ जाने के बाद इन दो इन दो फाइल्स के आपको बैकअप बनाना है। या फिर कुछ हो गया गलती से मॉड इंस्टॉल नहीं हुआ, गेम क्रैश हो गया, तो इसकी बैकअप आपके पास होनी चाहिए, नहीं तो आपका गेम हमेशा के लिए चला जाएगा। तो गाइस वो दो फाइल्स की आपको बैकअप बनानी है। यहाँ पे आप कहाँ भी बैकअप बना सकते हैं। अगर गेम क्रैश हुआ तो उसको आप वापस रिस्टोर कर दीजिए। तो देखिए गाइस मैंने इसका बैकअप बना लिया है। तो गाइस आप अब मैं आपको बताऊंगा कि मॉड को कैसे इंस्टॉल करना है। सो गाइस इजी है, मैंने जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी उसको, उसको आप ओपन कीजिएगा। उस फाइल को ओपन करने के बाद गाइस इसको आप ओपन कीजिएगा और ये तीन जो फोल्डर्स है इसको आपने gta sa Andreas के गेम फोल्डर में जाके पेस्ट करना है। सो गाइस मेरा गेम फोल्डर यहाँ पे मैं आप मेरे गेम फोल्डर पे पेस्ट करता हूँ। गाइस पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है सिंपली मैं बता देता हूँ। जहाँ पे आप गए थे वहाँ पे जाना है और ये ये जो स्क्रिप्ट फोल्डर है हमने पेस्ट किया था, तो वहाँ पे सिर्फ ये दो फाइल है मेरे वो कुछ बाकी के फाइल से। इन दो फाइल्स को आपको करना क्या है, कॉपी करना है और डाटा स्क्रिप्ट और इसमें जाके पेस्ट करना है और रिप्लेस कर देना है। गाइज रिप्लेस कर देने के बाद आपका मोड हो चुका है इंस्टॉल। तो गाइज आपको मैं कंट्रोल कैसे सेट करना है बता देता हूँ। आप 32 बिट यूज़ कर रहे होंगे तो फर्स्ट फोल्डर, 64 बिट यूज़ कर रहे होंगे तो सेकंड फोल्डर ओपन करना है एस ए सी का। वहाँ पे एप्लीकेशन होगा एस एस सी टू, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अपने मन से कंट्रोल रखने कि आपको कौन से प्लेयर के लिए कैसे कंट्रोल्स चाहिए वो आपको अपने मन से रखने। तो गाइज मैंने जो लिए यहाँ पे प्रीसेट्स पे एक कौन सा भी नाम का एक प्रीसेट तैयार करने के बाद जैसे फुट कंट्रोल्स, व्हीकल कंट्रोल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, वहाँ पे जाके वो कंट्रोल्स को सेट करना है। सो गाइज और आज सेव करना है। जैसे मेरे दो कंट्रोलर में इसको एक नया प्रीसेट बना सक बनाता हूँ, मैंने पहले से ही बना के रखा है। आप अपने मन के कंट्रोल्स रखने के बाद इसको एक सेकंड प्लेयर का कंट्रोल्स रखेगा और एक फर्स्ट प्लेयर का। तो सेम कंट्रोल रखने के बाद फर्स्ट और सेकंड प्लेयर के आपको सिंपली सेव पे क्लिक करना है। व्हीकल्स पे भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। सो सेव पे क्लिक करने के बाद आप सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद आपको अपने मन से कंट्रोल सेट करने, प्रीसेट सेट करके सेव दबाना है और एक प्लेयर के लिए सेकंड प्लेयर टिक करना है और दूसरे प्लेयर के लिए नहीं। सो गाइज ऐसे हमको कंट्रोल्स करने हैं और इसको मिनिमाइज़ करना है, क्लोज नहीं करना है। मिनिमाइज़ करके आपको अपना गेम सिंपली लगाना है और फिर गेम में जाके कहा आपको सेकंड प्लेयर मिलेगा, कैसे करना है तो वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो गाइज़ अभी इतना ही। सो गाइज़ आपको एक और एक बता देता हूँ, आपको न्यू गेम लगाना है गाइज़। अगर आप लोड गेम लगाएंगे तो आपका गेम क्रैश होगा ही, तो आपको न्यू गेम लगाना है और उस प्लेयर के पास जाना है। सो गाइज़ अगर आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको सोल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। Thank you.